Hey guys, welcome back to channel. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब सेफ हो गए। और आज हम जो चैप्टर करने जा रहे हैं वो हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का current electricity, जो कि थर्ड चैप्टर है एंड वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर है। बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो चैनल को, इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने सभी फ्रेंड्स में। मेरे Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर जरूर फॉलो मारो। Without any further ado let's begin the video. सबसे पहले हम बात करने वाले हैं भाई इलेक्ट्रिक करंट के बारे में। भाई बचपन से पढ़ते आ रहे हैं भाई इलेक्ट्रिक करंट होता क्या चीज़ है। Electric current is defined as a rate of flow of negative charges of the conductor. भाई नेगेटिव चार्जेस के फ्लो को, उसके रेट को, rate of flow of the negative charges of the conductor is known as, is defined as the electric current. I is equals to Q by T बचपन से पढ़ के आ रहे हैं। या फिर इसका फॉर्मूला आप एक और पढ़ोगे एन ई बाई टी, क्योंकि Q that is charge is equals to N E. तो हमें यहाँ से एक पहला फॉर्मूला पता लगा, वो पता लगा कि Q is equals to N E and I का तो पता ही है Q by T, और Q की जगह N E रख दोगे तो N E by T भी हो जाएगा, where E is the electric charge on the electron and N is the number of electrons. अगर यहाँ पे चार्ज डी क्यू हो जाए तो यहाँ पे डिफरेंशिएशन के टर्म्स में, मतलब छोटा सा चार्ज ले लें और छोटे से टाइम के लिए बात करें इलेक्ट्रिक करंट की, तो that is D Q by D T. ये चीज़ सबको पता रहती है। इंटीग्रेशन वाला फॉर्मूला करोगे तो लिमिट्स आ जाएंगी भाई, Q is equals to I D T, zero से लेकर टी आपकी लिमिट्स हो गई यहाँ पे और टाइम टी तक। तो ये आपको जस्ट जनरली ये चैप्टर का स्टार्टिंग था। आई होप कि आपको अभी तक सारी चीज़ समझ में आ रही हो। अब हम पढ़ने वाले हैं करंट डेंसिटी के बारे में। भाई करंट डेंसिटी जिसको हम जे से भी रिप्रेजेंट करते हैं, भाई ये क्या चीज़ होती है? Current density relates the electric field as, तो यहाँ पे करंट डेंसिटी का इलेक्ट्रिक फील्ड से क्या रिलेशन होता है हम उसके बारे में बात करेंगे, दैट इज सिग्मा ई। अब what is sigma? Sigma is the conductivity, और अगर मैं इसको रेसिस्टिविटी के टर्म्स में इसका फॉर्मूला लिखना चाहूँ तो electric field upon resistivity is the formula of current density. तो ये दोनों फॉर्मूला आपको पता होने चाहिए। डायरेक्टली आपके ऊपर सवाल आते हैं करंट डेंसिटी के ऊपर, आपको वैल्यूज गिवन होती है तो आपको डायरेक्टली फॉर्मूला निकाल, फॉर्मूला लगा के आपको अपना आंसर निकालना पड़ता है। बहुत आसान चीज़ है, ठीक है। ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होती है भाई, इसका तो एक डेरिवेशन आता है आपके ट्वेल्थ क्लास के अंदर, बोर्ड के अंदर आपका डेरिवेशन आता है, उसको जरूर एक बार चेकआउट करना। तो मैं आपको इसका फॉर्मूला बताने जा रहा हूँ भाई। पहली बात तो पता है भाई हमें V क्या होता है, V is the potential difference applied and I is the current. तो यहाँ पे according to Ohm's law, Ohm's law के अकॉर्डिंग हमने पता है V is equal to I R होता है। तो इसमें क्या होता है, जो हमारा इलेक्ट्रिक करंट होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है पोटेंशियल के। तो अगर कोई पूछ ले ओम्स लॉ, तो ओम्स लॉ के अंदर आपको बताना होगा कि ओम्स लॉ के अंदर जो हमारा इलेक्ट्रिक करंट होता है वो directly proportional to the electric potential. I is equals to V by R, तो V is equals to I R वाला जो फॉर्मूला आ जाता है, ठीक है। तो ये आपको भी चीज़ें याद रखनी है जो कि बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। करंट डेंसिटी के रिस्पेक्ट में इसका फॉर्मूला होता है एन ई वी डी। तो ये आपको डायरेक्टली का, काफ़ी बार आपका सवाल होता है जिस पे करंट डेंसिटी पूछी होती है। एन ई और वी डी की वैल्यूज़ गिवन होती हैं, फिर आपको ड्रिफ्ट वेलोसिटी की वैल्यू निकालनी होती है, करंट डेंसिटी की वैल्यू गिवन होती है। तो आपको सारे फॉर्मूलेस पता होने चाहिए भाई करंट डेंसिटी का क्या है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का क्या है, क्यू का क्या है, आई का क्या है, सब चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। फॉर ओमिक कंडक्टर्स, अगर मैं कंडक्टर्स की बात करूं, मतलब कंडक्टर्स के बीच में वी और आई के बीच में ग्राफ बनता है, इसका स्लोप के बारे में मेनली हमें डिस्कस करना है। दैट इज वी और आई के ग्राफ के जो स्लोप होता है, दैट इज स्लोप को हम और क्या कहते हैं, टेन थीटा। तो टेन थीटा जो होता है वो और क्या होता है, तो टेन थीटा, ये देखो टेन थीटा, तो देखो ये अगर यहाँ पे ट्राइंगल की वाले ट्राइंगल की बात करूँ तो ये वाला मेरा वी हो गया, ये मेरा आई हो गया, ये मेरा एंगल थीटा हो गया। तो टेन थीटा हमारा क्या होता है, perpendicular upon base, that is V by I, और वी बाई आई क्या होता है, आर, दैट इज रेसिस्टेंस, है ना। तो हमारा जो वी और आई ग्राफ का जो स्लोप होगा वो हमें रेसिस्टेंस देता है, ये भी आपको पता होना चाहिए आर, ठीक है। यहाँ पे जैसे यहाँ पे दे रखा है आपको इस वाले ग्राफ के अंदर T one values and T temperature, T is the temperature, तो यहाँ पे टेन थीटा वन और टेन थीटा टू है, ठीक है। तो थीटा वन और थीटा टू के क्या लिख, तो यहाँ पे क्या लिख रखा है, यहाँ पे कंडीशन दे रखी है कि टेन थीटा वन जो है वो ज़्यादा है टेन थीटा टू से, तो इस केस में जो टेन थीटा जो होता है वो स्लोप ही तो होता है, तो अगर टेन थीटा वन ज़्यादा है तो मतलब आर वन ज़्यादा होगा, आर वन ज़्यादा होगा, सिमिलरली are to कम होगा उसके लेस में। और रेसिस्टेंस का रिलेशन होता है टेम्परेचर से कंडक्टर्स के लिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो अगर आर वन ज़्यादा है तो टेम्परेचर भी ज़्यादा होगा और टी टू कम होगा, तो T one is less than T two. तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं, तो आपको पता होने चाहिए किसका क्या किसके साथ रिलेशन है, ठीक है। रेसिस्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात करेंगे। With rise in the temperature resistivity of electrolytes also decreases. Temperature rise होता है तो रेसिस्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स डिक्रीज करती है। मैंने बोला रिलेशन, फॉर्मुलेज, कॉम्बिनेशन ये चैप्टर तो आपको पता होनी चाहिए। सो भाई यहाँ पे रेसिस्टिविटी जो होती है वो डिक्रीज होती है टेम्परेचर के इंक्रीज के साथ यहाँ पे, ठीक है। तो क्या होता है देखो मेनली क्या होता है, इसका रीजन क्या है, राइज इन टेम्परेचर के साथ जो विस्कोसिटी होती है वो डिक्रीज हो जाती है इलेक्ट्रोलाइट्स की, जिससे क्या होता है जो आयंस होते हैं उनको और फ्रीडम मिल जाती है और तेजी से अंदर अंदर मूव करने की, ठीक है, move inside the electrolytes, hence जो रेसिस्टिविटी होती है वो डिक्रीज हो जाती है राइज इन टेम्परेचर के साथ। सिमिलरली अगर मैं बात करूं स्पेसिफिक रेसिस्टेंस की, तो स्पेसिफिक रेसिस्टेंस जो होता है वो चेंज नहीं होता with the shape of the resistor, ठीक है। अगर रेसिस्टर की शेप अगर हम बदल रहे हैं तो स्पेसिफिक रेसिस्टेंस जो होता है वो चेंज नहीं होगा, वो डिपेंड करता है only on the material of the conductor at constant temperature. Constant temperature पे क्या मटीरियल यूज कर रहा है, यूज हो रहा है हमारा कंडक्टर को बनाने के लिए, स्पेसिफिक रेसिस्टेंस उसी पे डिपेंड करता है। तो मैंने बोला जो क्या डिपेंडेंसी किस पे है वो आपको याद होनी चाहिए। कंडक्टेंस की बात करूं, कंडक्टेंस क्या होता है, रेसिस्टेंस का उल्टा कर दो, one by R is that is conductance, इसका क्या होता है, इसका सिंबल जी होता है और उसकी यूनिट क्या होती है, मो होती है, फिर साइमन बोलते हैं। सिमिलरली अगर मैं बात करूं कंडक्टिविटी की, तो कंडक्टिविटी क्या होती है, स्पेसिफिक रेसिस्टेंस जो होता है हमारा उसका उल्टा कर दो, reciprocal of specific resistance that is conductivity, ठीक है। कंडक्टेंस क्या होता है, रेसिस्टेंस का उल्टा। इसका, इसकी जो यूनिट हो गई वो होगी साइमन पर मीटर। इसके डायमेंशन भी दे रखे हैं, डायमेंशन आपने क्लास इलेवंथ में पढ़े होंगे, आपको निकालने भी आते होंगे, नहीं आता डायरेक्ट इन सब चीज़ों को याद कर सकते हो अगर करना चाहो तो, ठीक है। स्ट्रेचिंग ऑफ वायर के केस में R is equals to rho L by A होता है, resistance is equals to Rho L upon A, rho is the resistivity, L is the length, A is the area. इसके और टर्म्स के अंदर और कौन कौन से फॉर्मूले हो सकते हैं वो आपके सामने यहाँ दे रखे हैं, जिसमें डेंसिटी के टर्म्स में आप याद कर सकते हो वाला rho L square D by M. तो इस टाइप के फॉर्मूले आपको पता होना चाहिए। स्ट्रेचिंग ऑफ वायर वाला क्वेश्चन आया तो आपको R is equal to rho L by A तुरंत मन में आना चाहिए, ये वाला फॉर्मूला मुझे लगाना है। डेंसिटी की उनकी दे रखी होगी तो डेंसिटी के टर्म्स में निकाल सकते हो। फॉर्मूले सारे आपको गिवन है यहाँ पे। V is the volume of the wire, M is the mass of the wire, D is the density of the wire, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इनके क्वेश्चन जितने ज़्यादा प्रैक्टिस कर सको वो आपके लिए बेस्ट है। मैं कुछ सोच भी रहा हूँ आपके लिए कुछ आ, बताऊंगा, चलो वो अभी आने वाले समय में आपको कुछ एक दो हफ्ते में पता लगने वाला है, क्योंकि मैं कुछ सोच रहा हूँ क्वेश्चंस के लिए आपके लिए करूँ जिससे जिससे आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सको अच्छे से अच्छे, वो आपको बताने वाला हूँ। बहुत जल्दी ये कुछ नया होने वाला है, ठीक है। Resistance in series and in parallel, resistance in series parallel आपको ऑलरेडी पता है। सीरीज में क्या होता है, R equivalent R one plus R two plus R three. Similarly अगर यहाँ पे पैरेलल की बात करूँ तो one upon R is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, so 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 on यहाँ पे चलते जाएंगे, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। If resistance R one and R two are connected in parallel then the resultant resistance, सिर्फ अगर दो रेसिस्टेंस मान लो R one and R two को जिस प्रकार से है ना, आर वन और are to ये पैरेलल में कनेक्टेड हैं, तो इनका आर इक्विवेलेंट जो हमारे ये एक बनता है आर इक्विवेलेंट, वो क्या होगा, उसका डायरेक्टली फॉर्मूला बहुत ही आपको कि इसका फॉर्मूला याद करने की क्या जरूरत, मैं तो वैसे भी निकाल सकता हूँ। ये रहा R one R two upon R one plus R two. वैसे आप इसको आप ऐसे भी निकाल सकते हो, one upon R E is equals to one upon R one plus one upon R two. फिर यहाँ पे आप आर वन are to का यहाँ पे आ, नीचे आप एल सी एम ले लोगे, फिर यहाँ पे R one plus R two one, आप ऐसे भी निकाल सकते हो कुछ इस प्रकार से। तो चाहे आप ऐसे निकालो वैसे निकालो, अगर आप डायरेक्ट याद करना चाहो तो डायरेक्ट याद करो। मुझे तो हमेशा याद रहता था R one R two upon R one plus R two अगर दो resistance R one and R two parallel में कनेक्टेड है, ठीक है। अगर रेसिस्टेंस पैरेलल में ज्वाइंट होते हैं तो पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है उनका बीच का वो सेम रहता है, बट जो करंट होता है वो यहाँ पे चेंज हो जाता है। करंट किस रेशियो में चेंज होता है, I one ratio I two ratio I three कैसे होता है, one upon R one ratio one upon R two ratio one upon R three. देखो सब इतना आसान है, वाला रेसिस्टेंस वाला पार्ट तो बहुत ही वाला बहुत ही आसान सा है, ठीक है। Two wires of resistivities rho one rho two length L one L two are connected in series, तो इक्विवेलेंट रेसिस्टिविटी क्या होगी, that is rho one L one plus rho two L two divided by यहाँ लिखा हुआ है L one plus L two, क्या है rho one L one plus rho two L two upon L one plus L two, that is the equivalent resistivity. अगर दो वायर यहाँ पे आपके सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, जिसमें आपका R one rho one and rho two उनके अलग अलग रेसिस्टिविटीज़ हैं, ठीक है। तो ये भी आपको मैंने शॉर्ट फॉर्म में सारे फॉर्मूले देने की कोशिश करी है। कंडक्टिविटी के रिस्पेक्ट में भी आपको यहाँ पे फॉर्मूला देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे सीरीज की बात हो गई तो भाई पैरेलल के केस में क्या होगा, पैरेलल के केस में ये रहा फॉर्मूला जिसमें आपका ए एरिया अलग से जुड़ गया है, बस आपको तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। दो फॉर्मूले हैं सीरीज और पैरेलल वाले, दोनों एक बार जरूर चेकआउट करना, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसी कंडक्टिविटी के टर्म्स में भी आपको उसमें दे रखा है, तो आपको ये फॉर्मूलेज एक जगह लिख लेने, वैसे मैंने यहाँ पे Notes में लिख रखा है सारी चीज़ें, बट आपको अलग से भी इनको लिख के देख लेना है, ठीक है। A wire of resistance R is bent in the form of a circle. एक वायर ऑफ रेसिस्टेंस आर को हमने सर्कल के फॉर्म में बेंट कर दिया है, तो effective resistance between the two points making an angle theta. ये डायरेक्टली एक सवाल आता है, ये रहा इस टाइप का सवाल, ठीक है, ये रहा थीटा, इन दोनों के बीच का पॉइंट का रेजिस्टेंस क्या होगा उसका फॉर्मूला भी दे रखा है R theta two pi minus theta upon four pi square. तो मैंने आपको कोशिश करी यहाँ पे काफ़ी सारे अलग-अलग जो डायरेक्टली सवाल आते हैं जिनके बस यूनिट चेंज कर देंगे या बहुत ही जनरल सवाल हैं जो आ सकते हैं, मैंने आपको कोशिश करी आपको इस Notes में प्रोवाइड करने की, ठीक है। सिमिलरली इस क्यूब वाले केस में देखो, if resistance of each edge is R their conductance is C, तो यहाँ पे resistance and conductance between two nearer corners ये होगा सेवन बाई ट्वेल्व आर, ठीक है। रेजिस्टेंस अक्रॉस फेस डायगोनल होगा three by four R, resistance across the main diagonal होगा फाइव बाई सिक्स आर। ये देखो यहाँ पे पॉइंट्स रखे वन टू थ्री फोर सारे, उसके बीच में यहाँ पे रेजिस्टेंस निकाला तो ये भी डायरेक्टली आपका सवाल है, I hope कि आपको समझ में आ जाएगा। रुक के इनको पढ़ो जल्दी से फटाफट, देखो इनको एक बार देख लो। डायरेक्टली फॉर्मुलेज हैं यार, बस आपको फॉर्मुले याद करने हैं, इनके याद रखना, लिख लो इन्हें एक जगह, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। E M F of a cell very important, E M F of a cell क्या होता है? So what is E M F of a cell? The energy supplied by the battery to drive a unit charge around the circuit is known as और is defined as the electromotive force, that is known as the E M F of the cell. E M F को हम ई से डिनोट करते हैं। अगर मैं यहाँ पे सर्किट की बात करूँ तो यहाँ पे ई एम एफ को हमने ई से शो किया है, इंटरनल रेसिस्टेंस को हमने आर से शो किया और एक्सटर्नल रेसिस्टेंस को हमने कैपिटल आर से शो किया है। देख सकते हो ये रहा स्मॉल आर कैपिटल आर, ये हमारा काई, आ, आ, करंट आई दौड़ रहा है। <laughs> I is the current in the circuit, V is the potential difference across the external resistance के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस है, एक्सटर्नल रेसिस्टेंस के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस है V। And what is V dash? V dash is a voltage across the internal resistance. Internal resistance के अक्रॉस हमारा जो वोल्टेज है वो क्या है, V dash है, उसको हमने V dash से डिनोट किया है, ठीक है। E M F of the cell क्या होगी, दोनों पोटेंशियल को ऐड कर दोगे V plus V dash. What is V dash? I into R, that is R is the internal resistance, है ना। ये देखो यहाँ पे आर इंटरनल रेसिस्टेंस है और आई करंट दौड़ रहा है, तो V dash is equals to I R, क्योंकि वी डैश क्या है, इंटरनल रेसिस्टेंस के अक्रॉस जो पोटेंशियल है, ठीक है। From Ohm's law I is equals to V by R है, तो मतलब यहाँ पे ई हमने मेन पोटेंशियल लिए एम एफ, तो E by capital R plus small R, दोनों आर को सीरीज में है तो दोनों को हमने सीरीज की तरह ऐड कर दिया। ई की वैल्यू यहाँ पे रखी, ये वाला आपका आई का फॉर्मूला आ गया। सिमिलरली आपका यहाँ से वी का फॉर्मूला भी निकल आएगा, ये रहा। Fractional energy useful V by E R upon R plus R. Fractional energy में आप क्या करोगे, आप वी अपॉन ई कर दोगे, वी का आपको पता है, तो क्या होगा, यहाँ से वी ई को वी के नीचे ले जाओ, V by is equals to R upon capital R plus R, है ना। तो ये क्या होता है, ये होता है हमारा fractional energy useful. Percent of fractional energy भाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, वी बाई का रेशियो को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो। यार बहुत ही मैं जानबूझ के इस टाइप के फॉर्मूले दिए आपको सीक्वेंस में कि फ्रैक्शनल एनर्जी का फॉर्मूला, फिर percent of fractional energy useful का फॉर्मूला, फिर फ्रैक्शनल एनर्जी लॉस्ट क्या होगी, V dash E by E is equals to R small R plus upon capital R plus small R. तो ये फॉर्मूलेज लिखो कि डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं कि भाई फ्रैक्शनल एनर्जी लॉस्ट कितनी हुई, percent of fractional energy useful कितनी हुई, फ्रैक्शनल एनर्जी यूजफुल कितनी हुई, आई क्या है, वी क्या है, इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला यहाँ से क्या निकल के आया, तो ये सब आपको बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो कि आपके डायरेक्टली सवाल आते हैं। तो मैं पूरी कोशिश करता हूँ आपको 20 मिनट रिवीजन सीरीज़ के अंदर आपको मैं फॉर्मूलेज बताऊँ, कंसेप्ट में थोड़े जितने एक्सप्लेन करना चाहूँ उतने एक्सप्लेन कर सकूँ, और आपको एंड ऑफ द डे आपको फॉर्मूले से क्वेश्चन निकले, है ना। और आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा ही होगा। मैं बोल रहा हूँ कुछ नया निकाल के आने वाला हूँ, बट वो आपको थोड़े दिनों पता लगेगा, ठीक है। अगर सेल चार्ज हो रहा है, when the cell is charging, तो उसमें क्या होता है, ईएमएफ जो होता है वो लेस देन होता है टर्मिनल वोल्टेज से, जो ई होता है वो वी से कम होता है जब सेल चार्जिंग के केस में होता है। उसमें क्या होता है, आपकी जो इक्वेशन बनती है वी और ई के बीच में वो बनती है V is equals to E plus I R, plus होता है। अगर सेल डिस्चार्ज हो रहा है तो वहाँ पे ईएमएफ जो होता है, ई जो होता है वो ग्रेटर होता है वी से, और उसके उस केस में जो आपकी इक्वेशन बनती है वो बनती है माइनस आई आर. ये याद रखना है, माइनस आई आर कब डिस्चार्जिंग के केस में, प्लस आई आर कब चार्जिंग के केस में। ये ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, ये ऐसे कुछ ट्रिक्स हैं जो कि आपको डायरेक्टली सवाल सॉल्व करवाएगी। पावर की बात करूं तो power delivered will be maximum when capital R is equals to small R. जब आपका एक्सटर्नल रेजिस्टेंस और इंटरनल रेजिस्टेंस सेम हो तो मैक्सिमम पावर डिलीवर होगी। उसका फॉर्मूला होता है E square by four R. देख रहे हो कितने सारे फॉर्मूलेज हैं, ये चैप्टर फॉर्मूलेज का है, फॉर्मूलेज, कंसेप्ट और जितने ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उनसे आपका ये चैप्टर और स्ट्रॉन्ग होता रहेगा। ग्रुपिंग ऑफ सेल्स देख सकते हो, सीरीज ग्रुपिंग इस प्रकार हो रही होती है, एन सेल्स लगाते जाओ लगाते जाओ लगाते जाओ। पहला ग्रुपिंग कुछ इस तरीके हो रही, इस तरीके से हो रखी होती है, नीचे पैरेलल में कितने सारे आप लगाते जा रहे हो। यहाँ पे इसका देखो पॉज करके आप इसको, अ, लिख सकते हो, या फिर आपको नोट्स का भी मैं कुछ इंतज़ाम कर रहा हूँ आपके लिए, ठीक है, वो मैं बता रहा हूँ, कुछ आने वाला है समझ लो, ठीक है, कुछ रेवोल्यूशनरी आने वाला है एंड कुछ डिजिटली आने वाला है। अब इतना मैं हिंट तो मिल ही रहा है आपको क्या आने वाला है, बट आने वाला है कुछ जिसमें आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड हो रही होंगी। एंड, uh, यहाँ पे इस, इस वाले डायग्राम में आप देख सकते हो, इससे सारे ज़्यादातर आपके क्वेश्चंस हो जाते हैं कि नंबर ऑफ सेल्स अगर हमने सीरीज़ में लगाए हैं तो N, N number of cells series में लगाए हैं, M number of cells parallel में लगाए हैं, ठीक है। ई एम एफ क्या है वहाँ पे, एन टाइम्स ही होती है सीरीज़ के अंदर, पैरेलल में ई ही रहेगी, सबकी ई ही रहेगी, ठीक है। Similarly group in each rows में आपकी एन टाइम्स हो जाएगी। इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होगा, वो भी एन टाइम्स हो जाएगा आपके सीरीज के अंदर। डिवाइड कर दोगे मतलब आर बाई एम कर दोगे तो आपका पैरेलल के अंदर, और एन आर बाई एम कर दोगे तो वो आपका ग्रुप जो हो जाएंगे ग्रुप, अ, इन ईच रोज के अंदर, ठीक है। आई क्या होता है, वी बाई आर होता है, ई बाई आर इस केस में, तो यहाँ पे इसको इससे डिवाइड कर दोगे, बट यहाँ पे एक्सटर्नल लोड के लिए निकाल रहे हैं तो जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर है तो आप उसको भी रेजिस्टेंस के साथ ऐड करोगे, तो देखो इसको अपॉन इसको, ये रहा ये रहा, और प्लस इसमें हमने आर ऐड कर दिया है। सिमिलरली इसको इसको ऐड करोगे, यहाँ पे आपने आर ऐड कर दिया है, इसको इसको आप डिवाइड करोगे तो यहाँ पे आर ऐड कर दिया है, बस डिवाइड करना है, आई निकल आएगा। Purpose of combination, more voltage is required, more current is required, more power is required. Series के केस में मोर वोल्टेज रिक्वायर्ड होता है, पैरेलल के केस में मोर करंट रिक्वायर्ड होता है, और ग्रुप इन ईच रोज के अंदर मोर पावर इज रिक्वायर्ड। ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ चार्ज एंड डिस्चार्ज वाला केस।
जूल्स हीटिंग इफेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं। When a potential difference V is applied between the ends of a resistor and electric field will act in the on the free electrons. उस केस के अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड फ्री इलेक्ट्रॉन्स के बीच में लग रही होगी और the work done by the electric field of free electrons, work done का फॉर्मूला होता है वी आई टी, ये रहा फॉर्मूला। हमने हमेशा वी आई टी याद किया, आई स्क्वायर आर टी भी रख सकते हो क्योंकि यहाँ पे वी की जगह आई आर रख दोगे तो I R into I T that is I square R T हो जाएगा, ठीक है। तो work done is equal to I square R T भी होता है या फिर वी आई टी से याद कर सकते हो। तो उस केस में work done heating, Joule's law of heating effect के अंदर वर्क डन का फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। What is electric power? Power का फॉर्मूला पता है, वर्क डन अपॉन टाइम, वी या वी आई ले लो या फिर वी स्क्वायर अपॉन आर ले लो या फिर आई स्क्वायर आर ले लो, सब आपको ऑलरेडी पता है। यहाँ पे जूल पर सेकेंड होती है इसकी वैल्यू या फिर वॉट कह सकता हूँ मैं। और यहाँ पे heat energy produce due to the electric current M S delta T होता है, यहाँ पे ये भी आपको याद रखना पड़ेगा, एम एस डेल्टा टी, ठीक है। स्पेसिफिक हीट होती है दैट इज एस की यहाँ पे वैल्यू आपको ऑलरेडी दे रखी है four two zero zero joule per kilogram degree Celsius. अब हम बात करने वाले हैं फ्यूज वायर के बारे में। फ्यूज वायर क्या होता है? It should have high resistance and very low melting point. उसका रेसिस्टेंस ज़्यादा होना चाहिए, मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए कम, ठीक है। रेसिस्टेंस जितना ज़्यादा होगा मेल्टिंग पॉइंट जितना कम होगा, तो अगर बहुत ज़्यादा एकदम से करंट फ्लो कर गया तो फ्यूज़ वायर तुरंत ब्रेक कर देता है सर्किट को, क्योंकि उसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है तो तुरंत मेल्ट हो जाता है, वहीं सर्किट ब्रेक हो जाता है। ये पता होना चाहिए आपको। If the current passing through the fuse wire of radius R, तो वहाँ पे जो, अ, अगर फ्यूज़ वायर का रेडियस आर है यहाँ पे, तो उस केस में जो करंट होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके रेडियस के थ्री बाई टू से, है ना, थ्री बाई टू पावर में ले लो, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ये बहुत ही अक्सर बहुत रेयर पूछा जाता है, पढ़ लेना, पढ़ना हो तो। The current carrying capacity that is I is independent of the length of the fuse wire. जो करंट कैपेसिटी होती है, ये फिर यहाँ पे रिलेशन है, जो आई होती है वो फ्यूज़ वायर की लेंथ पे डिपेंड नहीं करती, इंडिपेंडेंट होती है, ठीक है। If N appliances each of equal resistance R are connected in series with a voltage of V, तो उसमें पावर क्या होगी? V square upon N R. देखो डायरेक्टली, डायरेक्टली अगर एन अप्लायंसेज, एन कितने भी अप्लायंसेज एन, एन टाइम्स ले लो, वो अगर यहाँ पे इक्वल उनका रेजिस्टेंस आर रहेगा, उनका वोल्टेज we रहेगा, वो अगर सीरीज में कनेक्टेड है तो उस केस के अंदर आपका यहाँ पे जो पावर होगी V square upon N R होगी, और अगर वो पैरेलल के अंदर कनेक्टेड है that is N V square upon R होगी, V square upon N R और N V square upon R. तो ये दो आपको याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप इन दोनों का रेशियो कर लोगे पैरेलल और सीरीज का, वो एन स्क्वायर के इक्वल आ जाएगा जितने आपके अप्लायंसेस कनेक्टेड हैं, ठीक है। अगर T one and T two are the time taken by two different coils for producing same heat, तो उस केस में अगर यहाँ पे, अ, ये सीरीज में कनेक्टेड है तो जो टाइम टेकन होगा वो होगा T one T two upon T one plus T two. अब हम बात करने वाले हैं किरचॉफ्स लॉ के। और किरचॉफ के दो लॉ होते हैं, पहला होता है first law junction rule and Kirchhoff currents law. The algebraic sum of electric current meeting at a junction is zero. इस जंक्शन पे जहाँ पे सारे करंट आ रहे हैं यहाँ पे, उसका जो जंक्शन पे जो सम होता है करंट का वो जीरो होता है। देखो while applying this rule take currents approaching the junction, जो, जो यहाँ पे करंट्स जंक्शन को अप्रोच कर रहे हैं उसको पॉजिटिव लेना और जो दूर जा रहे हैं उसको नेगेटिव ले लेना। तो इस केस में ये दोनों पास आ रहे हैं तो I one plus I two और ये देखो ये तीनों दूर जा रहे हैं तो minus I three minus I four minus I five, ठीक है। देखो ये चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है इक्वल्स टू जीरो, इनका एल्जेब्रिक सम जीरो के इक्वल होगा तो आप इसको जीरो के इक्वल रख दोगे। यही है हमारी Kirchhoff's first law. Kirchhoff second law क्या कहती है, लूप रूल और Kirchhoff's voltage law. The algebraic sum of E M Fs और potential difference around a close unit is zero. E M Fs या फिर potential difference around a loop zero होगा। देखो ये रहा, अगर कोई डायरेक्टली पूछ ले थ्योरी का सवाल तो सेकंड लॉ इस तरीके से लिख के आओगे। किरचॉफ सेकंड लॉ हमें ये भी बताता है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स है, तो ये आपको चीज़ें याद रखनी होती हैं किरचॉफ्स लॉ के अकॉर्डिंग। अब सुन लो, सिर्फ इतने से काम नहीं चलेगा, क्वेश्चन सॉल्व करो किरचॉफ्स लॉ पे। किरचॉफ्स लॉ पे क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे अपने को। लूप रूल हम क्या, हम क्या करते हैं, हम या तो क्लॉकवाइज ले लो तो एंटी क्लॉकवाइज ले लो, फिर आप देखो करंट का डायरेक्शन क्या, फिर पॉजिटिव नेगेटिव लेते चलते हैं हम, ठीक है। ये अपनी इक्वेशन दोनों तरफ इक्वेशन बनाते हैं और फिर उसको सॉल्व करते हैं। ये कैसे होता है, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे। एक बार एनसीईआरटी के क्वेश्चन लगाना इसके लिए, वरना मुझसे चाह रहे हो अगर तुम, तुम मुझे बताओ कमेंट में, मुझसे चाह रहे हो अगर न्यूमेरिकल वाली सीरीज़ लानी है तो बताओ, मैं वो भी तुम्हारे लिए कोशिश करता हूँ, ठीक है, मुझे बताना, वरना तुम्हारे लिए मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन के लिए तुम्हारे नहीं आने वाले, मैं तुम्हें क्वेश्चन प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो क्वेश्चंस के लिए तुम्हारे पास एक अपॉर्चुनिटी आने वाली है, तुम देख वो तुम्हारे ऊपर है, तुम उसको लेते हो नहीं लेते हो, बट तुम्हारे लिए क्वेश्चंस के लिए एक अपॉर्चुनिटी आने वाली है जल्दी, और मैं कुछ करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे कट गई इमेज पर, याद रखो ये देखो ये रहा हमारा व्हीटस्टोन भी इस प्रकार से बनता है, यहाँ पे वो रेजिस्टेंस होता है, यहाँ होता है, फिर ऐसे होता है, ये देखो यहाँ पे ए बी ये सी पॉइंट और नीचे ये डी पॉइंट होता है, ठीक है। या फिर तुम इसको इस तरीके से मान के चल सकते हो, देखो ऐसा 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 ऐसा, इधर आया और ऐसा, ये आर वन, ये are to, ये आर थ्री, ये आर फोर, ये आर फाइव। तो इसका रेशियो ले लो R one by R four का और R two by R three का रेशियो ले लो। अगर ये दोनों इक्वल आ जाएँ रेशियो में तो तुम्हारा जो आर फाइव होगा वो अपने आप इक्वल हो जाएगा, तो इसको यहाँ से काट दोगे, ये वहाँ तुम्हारा कोई एग्जिस्टेंस के लिए रह जाएगा, ठीक है। तो ये भी इसको मैं कह सकता हूँ नल पॉइंट। एमीटर क्या होता है, शंट या फिर स्मॉल रेसिस्टेंस को पैरेलल में कनेक्ट कर दो गैल्वेनोमीटर से। देखो ये रहा गैल्वेनोमीटर, देखो ये हमारा नॉर्मल एमीटर था, ठीक है। क्या करो, ये रहा गैल्वेनोमीटर, इसको एक शंट एस हमने कनेक्ट कर दिया यहाँ पे आ, इसके पैरेलल में गैल्वेनोमीटर को, तो हमारा एमीटर फॉर्म हो जाता है। I G current along the galvanometer, R G is the resistance of galvanometer, ये whole system is known as ammeter, ठीक है। If maximum value of current to be measured by ammeter is I, तो उसका वैल्यू यहाँ पे दे रखा है I G R G equals to I. मैं देखो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, I current यहाँ पे आया, आधा इस वाले रेजिस्टेंस एस के लिए गया, तो मतलब अगर I G I minus I G हो जाएगा, और आई जी तुम्हारा गैल्वेनोमीटर का करंट है। अरे देखो ना यार, आई इधर गया, आधा इधर चला गया गैल्वेनोमीटर का करंट में, तो आई जी इधर हो गया। किरचॉफ यही तो बोलेंगे तुम्हारा तुम्हारा करंट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा ना जंक्शन पे जाके। और यहाँ पे कितना कटा, तो आई आई में से आई जी कट गया, तो आई माइनस आई जी तुम्हारा यहाँ शंट एस रेजिस्टेंस जो शंट लगाया था उस पर चला गया। तो इस केस में अगर यहाँ पे maximum value of current to be measured by ammeter, ये वाला तुम्हारे फॉर्मूले दे रखे हैं जिसमें तुम्हें एस की शंट तुमसे यहाँ पे पूछ लिया अगर कितना रेसिस्टेंस एस जो तुमने शंट लगाया उसकी वैल्यू क्या है, फॉर्मूला ये तुम्हारा ये वाला बनता है एस का। तो तुम्हें एमीटर से इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं कि एस का फॉर्मूला क्या है। और यहाँ पे रेसिस्टेंस ऑफ द एमीटर का फॉर्मूला भी तुम्हें यहाँ पे दे रखा है मैंने, तो तुम्हारा एस का निकालने का फॉर्मूला और रेसिस्टेंस ऑफ द एमीटर दोनों का फॉर्मूला तुम्हें मैंने प्रोवाइड करे हुए हैं, ठीक है। Fuse wires are usually made up of materials of high resistance and low melting point, जो कि मैं ऑलरेडी लिख चुका हूँ, तो बार बार लिखने की जरूरत है नहीं, बताने की जरूरत है नहीं। वोल्ट मीटर के बारे में बात करते हैं। वोल्ट मीटर में क्या होता है, high resistance and put in series. Galvanometer ammeter में क्या हो रहा है, पहला में लगा रहे थे, यहाँ पे सीरीज में लगा दिए बस। सिमिलरली are का वैल्यू निकल जाएगी तुम्हें, वी की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। Resistance of the volt meter की वैल्यू है रही, करंट की वैल्यू है रही। तो वही मैं कह रहा हूँ, सारे फॉर्मुलेज वेस्ट है, तुम्हें एमीटर और, अ, वोल्ट मीटर दोनों के फॉर्मूले पता होना चाहिए। एमीटर में क्या होता है, शंट पैरेलल में लगाते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं तुम सीरीज में लगा देते हो, बात खत्म। A good volt meter has high value of resistance, ideal volt meter which has high value of resistance. Similarly volt meter जो है हमारा, उसके लिए हाई रेसिस्टेंस चाहिए। So current sensitivity of the galvanometer क्या होती है, theta by I. Theta is the deflection of galvanometer when current I is pass through it. जो गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आया उसको मैं थीटा कहता हूँ, जब करंट हमने पास किया गैल्वेनोमीटर से, ठीक है, थीटा बाय आई। अगर कोई बोले भाई वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होती है, वो होती है theta by V. Current sensitivity बोले तो थीटा बाय आई, वोल्टेज बोले तो थीटा बाय वी। मीटर ब्रिज क्या होता है, it is based on the principle of Wheatstone bridge. It is use to find out unknown resistance of wire. A C is 1 metre long uniform. AC जो होता है हमारा वो 1 मीटर लॉन्ग वायर होता है, ये रहा ए और सी जो हमारा वायर है ये, ये 1 मीटर होता है। R is the resistance and S is the unknown resistance. ये देखो आर हमें पता है और एस ये अननोन रेसिस्टेंस है। तो, आ, मीटर ब्रिज के थ्रू हम अननोन रेसिस्टेंस एस की वैल्यू निकालते हैं। सारी देखो यहाँ पे, आ, मैंने कंडीशन मतलब सारी लेबलिंग दे रखी है, कौन सी देखो ये हमारा तो ये 1 मीटर की है तो ये 100 सेंटीमीटर्स हुए, तो अगर ये एल है तो ये 100 माइनस एल हुई, ये हमारा आर रेसिस्टेंस है और एस हमारा अननोन रेसिस्टेंस है, ये रहा। तो at balance condition, balance condition पे हमारी S is equals to 100 minus L upon L into R, ठीक है, 100 minus L upon L into R. तो S unknown resistance की वैल्यू आपको इस फॉर्मूले से मिल जाएगी। लास्ट पोटेंशियोमीटर देख लेते हैं भाई, पोटेंशियल ग्रेडियंट क्या होता है। Potential per unit length across the potentiometer wire is equal to the potential gradient. Potential per unit length across the पोटें-, उस वायर के अक्रॉस में अगर मैं पोटेंशियल को डिवाइड कर दूं उसकी लेंथ से, तो वो होता है मेरा पोटेंशियल ग्रेडियंट। देख सकते हो यहाँ पे वी पोटेंशियल, देख सकते हो पोटेंशियल अक्रॉस ए बी जो होता है वो हमेशा ई एम एफ जो हमारा ई होता है इससे कम होता है, V A B is less than E. तो यहाँ पे जो हमारा पोटेंशियल वो होता है ग्रेडियंट, वो होता है V A B upon L. वही बोला मैंने पोटेंशियल अपॉन लेंथ ना, is that is potential gradient, उसको हमने एक्स से डिनोट किया है। तो what is S, what is sensitivity? X also indicates about sensitivity of the potentiometer. जो हमारा एक्स होता है, जो हमारा पोटेंशियल ग्रेडियंट बोलते हैं, उसको मैं सेंसिटिविटी भी तरह के, के उसको मैं सेंसिटिविटी की तरह भी इसको एक्ट वो करता है।
अगर एक्स कम हुआ तो सेंसिटिविटी ज़्यादा होगी, ठीक है, एक्स कम हुआ सेंसिटिविटी ज़्यादा होगी। तो कभी कभी आपको थ्योरी में पूछ लेता है एक्स और सेंसिटिविटी का रिलेशन, ये भी याद करना है। तो comparison of E M F of the two cells को यहाँ पे बहुत जनरली जब भी पोटेंशियोमीटर आता है आपको ये वाला फॉर्मूला हमेशा मन में आता है, E one upon E two equals to L one upon L two, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, in if in a potentiometer null point of an E M F source और resistance is known with और without them, then the value of the EMF source and resistance can be find out with the formula. इस फॉर्मूले से हम value of resistance and the EMF source की वैल्यू निकाल सकते हैं, E one upon E two is equals to L one upon L two से, या फिर इंटरनल रेसिस्टेंस का फॉर्मूला होता है L one minus L two upon L two into R. Similarly यहाँ पे comparison of the two resistance भी हमारा हो सकता है। तो दो सेल्स को हम कंपेयर कर रहे हैं यहाँ पे पोटेंशियोमीटर के अंदर, ठीक है, दो सेल्स को हम कंपेयर कर रहे हैं और दोनों cells primary circuit and secondary circuit दो टाइप के सर्किट्स हैं। तो हम यहाँ पे दो सेल्स को कंपेयर कर रहे हैं और उस केस के अंदर जो हमारी ईएमएफ होगी दोनों सेल्स के कंपैरिजन में वो हमारा फॉर्मूला होगा E one upon E two is equals to L one upon L two. सारी वैल्यूज आपको क्वेश्चन में गिवन होगी, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आ जाएगा। इंटरनल रेसिस्टेंस का फॉर्मूला आपको यहाँ पे गिवन है और comparison of the two resistance का भी फॉर्मूला पता है आपको। आई होप कि आपको ये, अ, चैप्टर समझ में आया हो। काफ़ी ज़्यादा, अ, ये फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर है एंड आपको जब तक क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करोगे इसके, जब तक ये नहीं समझ में आएगा, मैं बता रहा हूँ बार बार क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे इसके। फॉर्मूलेज लेके बैठो, क्वेश्चंस पे अप्लाई करो, कंसेप्ट कुछ हैं वो कुछ अप्लाई करो। आई होप कि गाइज आपको ये रिवीजन सीरीज पसंद आ रही हो, आपको ये वाला चैप्टर पसंद आया हो आज का। मैं फिर कह रहा हूँ, मैं आपके लिए कुछ कोशिश कर रहा हूँ, बस आपको उसमें साथ देना है एंड आपके लिए वो अपॉर्चुनिटी है, मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ अपॉर्चुनिटी, अगर आप उसको ग्रैब करते हो तो डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा अपनी स्टडीज़ के अंदर। तो आपको जैसे कि पता है ट्वेंटी मिनट रिवीजन सीरीज़ बहुत ही अच्छी चल रही है। With thank you watching this video. I hope आपको चैप्टर समझ में आया हो। लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब मार दो और Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर फॉलो मारो। और पीडीएफ्स के लिए मैं कुछ करने वाला हूँ, टेंशन मत लो। With thank you watching this video. जब तक stay blessed, good bye, bye bye.